हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप प्यारे बच्चों? आज हम क्लास नाइन्थ मैथ का quiz अभ्यास करेंगे। तो बच्चों हम एक से तेरह तक के प्रश्न पहले वीडियो में कर चुके हैं, बाकी के क्वेश्चन बच्चों मिस हो गए थे तो हमने इसके लिए दूसरा वीडियो बनाया है। तो अब आप एक से तेरह प्रश्न देखने के लिए पार्ट फर्स्ट देखिएगा, आपको मिल जाएगा। तो बच्चों जो क्वेश्चन मिस हो गए थे तेरह के चौदह के बाद से, तो वो हम करेंगे इस वीडियो में। बच्चों बच्चों प्रश्न हमारा शुरू होता है चौदह नंबर का। तो बच्चों प्रश्न है, एक पेड़ को जमीन से बारह फीट की ऊंचाई पर इस तरह तोड़ा जाता है कि पेड़ का शीर्ष पेड़ के आधार से नौ फीट की दूरी पर जमीन को छूता है, जैसा कि चित्र में दिखाया गया है। पेड़ की मूल ऊंचाई कितनी हो थी? तो बच्चों इसका उत्तर आएगा सत्ताईस फीट। तो बच्चों एक से तेरह पर हम वीडियो बना चुके हैं, गलती से कुछ क्वेश्चंस मिस हो गए थे तो इसीलिए हमने दोबारा वीडियो बना दिया जिसमें हम आगे के क्वेश्चंस को सोल्व करा रहे हैं। तो आप दोनों वीडियो देख लीजिएगा ताकि आपका जो पूरा quiz है वो कवर हो जाए। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प घटते क्रम में दो बटा तीन, आठ बटा नौ, चार बटा पांच और ग्यारह बटा पंद्रह को दर्शाता है? तो यहाँ ग्यारह आएगा बच्चों, ठीक है। तो चलिए बच्चों इसका जो थर्ड ऑप्शन है आठ बटा नौ, चार बटा पांच, ग्यारह बटे पंद्रह, दो बटा तीन, ये घटते क्रम को दिखा रहा है। घटते क्रम का मतलब होता है पहले सबसे बड़ी संख्या, फिर उससे छोटी, फिर उससे छोटी, फिर उससे छोटी। तो आठ बटा नौ बड़ा है चार बटा पांच से, चार बटा पांच बड़ा है ग्यारह बटे पंद्रह से, और ग्यारह बटा पंद्रह बड़ा है दो बटा तीन से। तो आप यूं भी बोल सकते हो कि आठ बटा नौ से चार बटा पांच छोटा है और ग्यारह बटा पंद्रह छोटा है चार बटा पांच से। तो कैसे भी कर लीजिए, ये घटता क्रम है इनका। तो ये थर्ड वाला आंसर सही है। अगला है, आपको देखिए बच्चों ये हिस्टोग्राम दे रखा है, तो आपको यहाँ पर छात्रों की संख्या दे रखी है और कक्षाएं दे रखी हैं। दिया गया हिस्टोग्राम एक स्कूल में विभिन्न ग्रेड के छात्रों की संख्या को दर्शाता है। कक्षा सात से ग्यारह और कक्षा सात से कक्षा एक की तुलना में कितने अधिक छात्र हैं? तो बच्चों आप चित्र में देखिए, ऊपर जो हमें दे रखा है उसमें एक तरफ छात्रों की संख्याएं दे रखी है, दूसरी तरफ कक्षाएं दे रखी हैं। पहली कक्षा में पंद्रह छात्र है, दूसरी में पैंतालीस, तीसरी में साठ है, चौथी में पैंतालीस है, पांचवी में तीस है, छठी में पंद्रह, सातवीं में पैंतालीस। तो हमसे क्या पूछा गया है कि सातवीं कक्षा में पहली कक्षा से कितने बच्चे ज्यादा है। तो देखिए बच्चों सातवीं कक्षा में है पैंतालीस बच्चे और पहली कक्षा में है पंद्रह, तो पहली कक्षा में थोड़े बच्चे हैं। तो आप इस तरह भी लिख सकते हो, कक्षा सात में पैंतालीस बच्चे हैं, कक्षा एक में पंद्रह है। अब कितने ज्यादा है कक्षा सात में, तो घटाव करोगे आएगा तीस छात्र। तो आंसर क्या आएगा आपका तीस वाला, यानी थर्ड क्वेश्चन आप ऑप्शन सही है।
एक कार तीन घंटे तीन घंटे में एक सौ पैंसठ किलोमीटर की यात्रा कर सकती है। यदि गति समान रहती है तो कार 10 घंटे में कितनी दूरी तय करेगी? तो बच्चों 10 घंटे निकालने के लिए पहले हमें एक घंटा निकालना पड़ेगा। तो तीन घंटे में कितनी यात्रा की जा सकती है? एक सौ पैंसठ किलोमीटर। और एक घंटे में की जा सकती है यात्रा एक सौ पैंसठ बटे तीन। दस घंटे में दूरी तय की जा सकती है तो आएगा एक सौ पैंसठ बटा तीन गुना दस। अब आप काटोगे तो कट जाएगा एक सौ पैंसठ कट जाएगा तीन से पचपन पर, यानी पचपन का भाग जाएगा इसमें, और पचपन को गुना करोगे दस से तो आ जाएगा पाँच सौ पचास, तो इसका आंसर आएगा पाँच सौ पचास। तो बच्चों हल भी करके दिया हुआ है यहाँ पर। एक आयत की लंबाई और चौड़ाई का अनुपात सात अनुपात छह है। आयत का आयाम क्या है? यदि इसका परिमाप दो सौ चौंतीस सेमी है तो इसका आंसर आएगा लंबाई आएगी तिरसठ सेमी और चौड़ाई आएगी चौपन सेमी। सिमरन ने बैंक से पैंतीस हजार रुपए की राशि अर्धवार्षिक रूप से समायोजित छह प्रतिशत प्रति वर्ष की दर से ब्याज उधार ली। इस राशि को ज्ञात कीजिए कि उसे एक दशमलव पाँच वर्षों के बाद बैंक को वापस करने की आवश्यकता है। तो वापस करेगी बच्चों अड़तीस हजार दो सौ चौवालीस रुपए। निम्नलिखित में से कौन सा इक्यासी माइनस के की घात चार का गुणनखंड नहीं है? तो इसका उत्तर आएगा नौ प्लस के। एक दुकानदार ने एक घड़ी को बीस प्रतिशत के लाभ पर और एक घड़ी को दो घड़ियां थी, एक घड़ी को तो बीस प्रतिशत के लाभ पर बेचा, दूसरी को बारह प्रतिशत की हानि पर बेचा। घड़ी का विक्रय मूल्य है छत्तीस सौ रुपये, यानी घड़ी को खरीदा गया था छत्तीस सौ रुपये में और दूसरी घड़ी को खरीदा गया था एक हजार सात सौ साठ रुपये में। इन दोनों विक्रयों के आधार पर सही कथन को चुनिए। तो इसका सही कथन है दुकानदार ने कुल मिलाकर सात दशमलव दो प्रतिशत का लाभ कमाया। तो ये हो गए बच्चों आपके बुक के जो क्वेश्चंस थे मैथ के, ये बच्चों दिए गए हैं। आप दी, दी गई प्रश्नोत्तरी का मूल्यांकन कैसे करेंगे? तो ये बच्चों आपको खुद को जज करना है, आपके आपको बताना है कि आपको जो ये प्रश्नोत्तरी मिली थी उसको आप कैसा मानते हैं, बहुत आसान थी, आसान थी, मध्यम श्रेणी या कठिन। तो आपको आसान लगी तो आप आसान पे टिक करोगे, बहुत आसान लगी तो बहुत आसान पे एक नंबर पर टिक करेंगे। तो आपको बताना है, ठीक है। तो आप बताओगे और टिक करोगे। अगला है, आपने प्रश्नोत्तरी कैसे पूरी की? अपने परिवार की मदद ली या पुस्तकों की, किताबों की, इंटरनेट की सहायता ली थी जो ऊपर हमें सवाल दिए गए थे उनको हल करने में, या अपने दोस्तों के साथ बैठे थे और प्रश्नोत्तरी को हल किया, या किसी की मदद नहीं ली, खुद ही की। तो चारों में से जो काम आपने किया है उस पर आपको टिक लगाना है, एक दो तीन नंबर चार नंबर पर। अगर आपने खुद की है, मदद नहीं ली तो चार नंबर पर टिक करोगे, दोस्त के साथ मिलकर की है तो तीन नंबर पर, और किताबों की या नेट की, इंटरनेट की मदद ली है तो आप ये दो नंबर पर टिक करोगे, अपने परिवार में किसी की मदद ली है तो एक नंबर पर टिक करोगे। इस प्रश्नोत्तरी को हल करने के लिए आपने किसकी डिवाइस यानी किसका मोबाइल या टैबलेट या कंप्यूटर लिया था, अध्यापक का लिया था, मम्मी पापा या भाई बहन का मोबाइल कंप्यूटर लैपटॉप लिया था, या खुद की आपके पास ही मोबाइल टैबलेट कंप्यूटर है उसका यूज किया, या दोस्त की डिवाइस का यूज किया। तो आपने चारों में से किसका, किसकी हेल्प से ये काम किया है, किसका मोबाइल टैबलेट या कंप्यूटर लेकर आपने अपना homework कंप्लीट किया है, तो चारों में से जो ऑप्शन आपने किया है ना उस पर आप टिक लगा दीजिएगा। तो ये बच्चों आपका हो जाता है आज का quiz अभ्यास। तो बच्चों दोनों वीडियो देख लीजिएगा ताकि आपका आज का quiz को आप कवर कर पाओ, आपको पूरे क्वेश्चन मिल जाए। एक से तेरह हमने बच्चों पहले वाले वीडियो में बना दिए, बाकी जगह जो बचे थे शेष वो हमने इस वीडियो में बना दिए। लिंक बच्चों हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, आप देख लीजिएगा। Thank you.